Hello friends, welcome to MySolutions और इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किसी चीजी फाइल में से multiple files एक साथ किसे एक साथ करते हैं तो चलिए इसको practically डेख लेते हैं अभी मारे परजन वर्टिंग डियेट्री है slash mysolutions slash y सबसे पर ले इस डियेट्री का content list out करते हैं इसका अंदर ओर्टरी एक जीजी फाइल टिरेट्री है तो सबसे पर ले इस जीजी फाइल का content list out करते हैं ये इस जीजी फाइल का content अपने इस जीजी फाइल में से fileon.txt और fileroot.txt इन दोनों फाइल्स को मैं extract करना चाहता हूँ तो उसके लिए command यूज़ होगा star-xv.f और उसके बाद में उस जीजी फाइल का name आपको लिखना है जिस जीजी फाइल से आप ये फाइल एक्ट्रेक करना चाहते हैं और उसके बाद one by one आपको उन फाइल के name लिखना है जो आपंको जीजी फाइल में से एक्ट्रेक करना चाहते हैं एक बात ध्यान रखेगा कि जब भी आपको इस single file या multiple file एक्साद किसी gg file में section कर रहे हैं तो उस gg file में जो path mention है वो path आपको यहाँ पर भी mention करना पड़ेगा अगर आप यह path mention नहीं करेंगे तो यह command errors हो करेगा आपका command properly execute नहीं होगा ठीक है देख तीजिए आपको file1.txt और file2.txt तो इस पर आप multiple files भी tar command के साथ साथ से किसी gg file में से एक साथ extract कर सकते हैं अब मैं चाहता हूँ कि इस gg file में जितनी भी text file available है उन सभी text file को मैं एक साथ extract करना चाहता हूँ तो इसके लिए आपको tar command के साथ में wildcard यूज करना पड़ेगा तो इसके लिए command होगा tar hyphen xv zf उसको बात हो gg file का नेम आपको लिखना है और उसके बात में double hyphen wildcard और उसके बात में single input comma और star dot txt ये wildcard आपको यूज करना पड़ेगा तो इस बहुत टेक्स file को एक स्टर्ट करने के लिए वो चीजी file में से तो जैसे आप ए command एक स्टर्ट करेंगे ये command वो चीजी file में जित्ती भी text files available होगी इसे भी text file को files को ये extract कर देगा तो देख लिए आप फाइल 1.txt, फाइल 2.txt, फाइल 3.txt, फाइल 4.txt, फाइल 5.txt, फाइल 5.txt अभी text file में आज से इस जीजी file में text text पाउच भी इस भी text files है इस जीजी file में अगर आप उन फाइल को एक्स्टर्क करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ये file का चेंज करना पड़ेगा और पीएक्स्ट की जएगा आपको लिखना पड़ेगा पड़ेगा पीएस्ट तो जैसे आपको ये command एक्सट करेंगे तो इस जीजी file में जेतने में PHP की files होगी यह उससे भी PHP की files को extract कर देगा तो देख लिए यह आपकर दो PHP की files से इसमें file2.php और file1.php दोनों files को इसमें एकसाथ extract कर दिया है तो इस परकार आप multiple files को भी किसी gg file में से एकसाथ extract कर सकते हैं और group को files को भी एकसाथ extract कर सकते हैं star command की साहता से अजि आप पूरी gg file को extract करना का आते हैं तो इसके लिए आपको यहां पर वाजिका जीच करना पूरेगा श्काफ रोड श्काफ तो यह उस पूरी gg file को extract करेगा चाहे उसमें files हो, चाहे डाइटीज हो, सभी को यह extract करेगा इसके लाब भी एक और command है जिसके लाब gg file को extract कर सकते हैं पूरी gg file को extract कर सकते है। अगर आप यह command sóर यूश करेगे तो यह command उस पूरी gg file प्योजीच कर देगा तो इस वुडियह मम पूरी उसीखा यह multiple files को एक साथ केसे extract करते हैं group of files को में साथ केसे extract करते हैं for example, Chp File ko अगि अच्छर करना हो, किसी hmaching file में से, तो उसे लिए कंमान यूज होगा, अगर व्यregate whab涕 files को आपको अच्छर करना हो, किसी этих function निए से, तो उसके लिए MORE편त्ति फैलों किया होगा, ये सभी इस video हमने सिखाए तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक बटन ज़रू प्रेश करें और मेरे लेक्टेश वीडियो अपडेट किला आप मेरे वीटीब चल कर सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक्स पर वोची